नमस्कार, आप लोग के हमारे चैनल online sikhiye a to z पे स्वागत है। सहारा इंडिया में भी क्या चल रहा है और सहारा इंडिया का पैसा आप लोग को कैसे मिलेगा, ये सहारा इंडिया का मैनेजर आप लोग को बताएंगे और Subrat roy को लेकर भी ये कुछ बातें बताएंगे आप लोग को। तो इस वीडियो को अंत तक बने रहिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आप सभी को सहारा प्रणाम। मैं नागपुर रीजन से हूँ, कोराडी फ्रेंचाइजी से। दोस्तों, मैं आज वीडियो ये इसलिए बना रहा हूँ कि बहुत सारा जो हम लोग ग्रुप में कुछ बातें करते हैं, जहाँ बात सच्चाई की होती है वहाँ भी अभी इस चीज़ों को सही से समझा नहीं जा रहा। शायद मुझ मेरे हिसाब से मैं अपना पक्ष रख रहा हूँ, बाकी आप सभी लोग स्वतंत्र हैं अपना अपना पक्ष रखने के लिए। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब यह है कि आज मुझे सहारा इंडिया में बीस साल से ज़्यादा हो गए। तन मन धन से मैं सहारा इंडिया परिवार में काम किया, मेरी पूरी फैमिली सहारा इंडिया परिवार में काम किया। मैंने सहारा इंडिया परिवार के लिए सरकारी नौकरी छोड़ा, मगर जो जिस मानक पे काम संस्था कर रही थी वो सब देखकर, वही सब सोचकर हमने काम किया। मगर जैसे जैसे संस्था जितनी ज़्यादा पुरानी हुई, संस्था पे आज सबको पता है कि आपत्ति विपत्ति आई, और उस मैटर को भी आज दो हज़ार बारह से अगर हम जोड़ते हैं तो आज आठ साल हो गए, मगर वो जो ज्यों का त्यों ही देखा जाए तो है, आश्वासन के सिवा बाकी कोई चीज़ें नहीं है उसमें। दोस्तों, आपको हो सकता है मेरी बातें कुछ अच्छी ना लगे, हो सकता है कुछ लोगों को मेरी बातें लगे कि हम मैं बहुत नेगेटिव बोल रहा हूँ। कुछ चीज़ें सच्चाई हैं जिसको मैं आपके पास रखूँगा वन बाय वन। जिसमें हम लोग मीटिंग में गए थे सहारा शहर में, तो सभी मैनेजर लोगों को बताया गया था कि ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, आप सभी पैसा जो है अपना अठारह महीने के लिए स्पेशल सहारा स्पेशल स्कीम चलाई गई और अठारह महीने में लिखित रूप में सबको बोल सकते हो कि वो पैसा आपको समय पे विड्रॉल हो जाएगा। हमने उसको आत्मसात किया, विश्वास किया और उस स्कीम में पैसा डलवाया। किसी का भी पैसा समय पे कंपनी की तरफ से नहीं मिला। आज भी जो पहले हम प्रयास कर रहे थे वही प्रयास करके देना पड़ रहा है। उसके बाद में हेल्थोरियम की स्कीम सहारा ने निकाला कि इसमें आप इन्वेस्टमेंट करो और करवाओ लोगों का। सर लोग, आप यकीन मानिए, मैं अपनी ब्रांच से तिहत्तर आईडी का पैसा इकट्ठा करके कैश ले जाके सेक्टर में थैले में पूरा पैसा भर कर ले जाकर दिया हूँ, कैश तिहत्तर आईडी का।
लगभग साढ़े ग्यारह से बारह लाख रुपए दिया हूँ। आज वो सारे मेंबर, सारे मेरे कार्यकर्ता मुझे परेशान कर रहे हैं कि सर हमारा पैसा मुझे दो। तीन से चार लोगों का पैसा मैंने अपने जेब से दिया भी, जो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे थे। दूसरी बात, फिर संस्था ने साढ़े बारह परसेंट का वैलेट ला दिया कि भाई आपका जो अभी ये कटेगा उसमें साढ़े बारह परसेंट जो है जाएगा वैलेट में और वो रीजन के अकाउंट में जाएगा या टेरिटरी के अकाउंट में जाएगा। हम उसको भी एक्सेप्ट किए दोस्तों, क्योंकि संस्था की बातों को हमने मान किया कि चलिए ठीक है। उसके बाद में एक और वैलेट ला दिया कि फिक्स का पैसा फिक्स से होगा, ट्रेडिशनल का पैसा ट्रेडिशनल से ही पेमेंट होगा। हम मैनेजर होके क्या कर सकते हैं, मतलब अपने मर्जी से अपनी ब्रांच को हम सही तरीके से गाइडलाइन भी नहीं कर सकते। उसके बाद एक और उसमें उन्होंने ला दिया कि पार्टी टू पार्टी जो है पैसा ट्रांसफ़र अब नहीं होगा, ए आदमी के नाम से है तो बी आदमी के नाम से नहीं होगा, जो हम कैसा भी करके एडजस्ट कर लेते थे। कोई ऐसे जमा करता हमारे आते थे जो बहुत परेशान कर देते कि नहीं सर हमको आज पैसा चाहिए, तो हम अपना दूसरे का पैसा लाकर और ट्रांसफ़र करके उसको दे देते थे उसके नाम से एफ डी कर कर। तो कैसा भी एडजस्टमेंट कर रहे थे हम लोग, अपनी ब्रांच को संभाल रहे थे, चला रहे थे। उसके बाद में फिर संस्था ने एक और नियम लाया कि अब जो भी रिन्वेस्ट होगा वो अठारह महीने में नहीं होगा, तीन साल से अधिक में अधिक में होगा। अब बताइए, किसी को अठारह महीने के बाद ही जरूरत है, बारह महीने के बाद जरूरत है, चौबीस महीने की जरूरत है, तो ये संस्था की एक प्रकार की मनमानी बोल सकते हैं हम लोग कि हमको मजबूरी में उस चीज को मानना ही है, नहीं इच्छा है फिर भी मानना है। सही और गलत का कोई यहाँ पर अगर कोई आवाज उठाता है तो निगेटिव हो जाता है। फिर उसके बाद में कई एस एफ एन अबाव का मेरे यहाँ कमीशन सालों से पड़ा है जो इंस्टॉलमेंट में मिल रहा है, कोई पंद्रह हजार, कोई बीस हजार, कोई पच्चीस हजार। अगर दो लाख रुपए भी कमीशन आया तो आप पच्चीस हजार लेके संतुष्ट रहिए। गाड़ी हमने फाइनेंस से लिया है, लोन कई जगह से लिया है, इसलिए लिया है कि हम जितना काम कर रहे हैं हमको उसके एवज में भी हमारा कमीशन अगर आता है तो हम सारा चीज पूरा दे सकते हैं। तो आज इतनी प्रॉब्लम हमारे फ्रेंचाइजी मैनेजर को है और हमारे फील्ड के सीनियर लोगों को है। अगर इस बात को हम अपनी सच्चाई को रख रहे हैं तो इस संस्था को समझना चाहिए, संस्था के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनको समझना चाहिए, ना कि ये कहीं से हम लोग निगेटिव संस्था में बोल रहे हैं कि ये चीजें संस्था से हम निगेटिव हैं। हम संस्था में आज भी जी जान से काम करने के लिए तैयार हैं, बस बशर्ते यह है कि हम तो आज भी वैसे ही हैं, लेकिन संस्था के सारे नियम कानून हमारे लिए बदल बदल रहे हैं। मतलब संस्था पूरी तरीके से बदलते चले जाए हमारे ऊपर, सारे नियम कानून में हमको फंसाते चले जाए और मजबूरी में हमको बोले कि नहीं आपको इसी तरीके से करना पड़ेगा, और यदि आप कोई चीज़ का भी विरोध करते हो तो आप संस्था के खिलाफ बोल रहे हो, तो आप निगेटिव बोल रहे हो, संस्था के खिलाफ बोल रहे हो, तो आप नकारात्मक चीज़ें आपके अंदर भर गई हैं। ये कहाँ से जाया जाए मुझे आज तक समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा हमारे वरिष्ठ गण जो है वो भी बोल रहे हैं, और कुछ मैं देख रहा हूँ कि जो मैनेजर लोग हैं, जहाँ थोड़ा मान लीजिए इतने सालों से काम कर रहे हैं, पता नहीं किस कारण बस वो लोग भी संस्था में सच्चाई रखने से डर रहे हैं। अगर दोस्तों हम लोग अपनी बात, सही बात भी नहीं रखेंगे, हम कहाँ जाएंगे, किसके पास रखेंगे? हैं तो हम सहारा में ना, बात अपनी सहारा के अधिकारियों से ही रख सकते हैं कि किसी दूसरे अधिकारी से रखा जाए, किसी दूसरे कंपनी वाले के पास रखा जाए। हम अपनी जो भी प्रॉब्लम है अपने अभिभावक के पास ही रखे हैं, तो उसको समझना चाहिए ना कि ये बातें हमारी निगेटिव है। फिर भी मैं अपनी जो भी बातें थी आप लोगों के पास में रखा, और आप इसको जो भी समझो, मगर मैं अपने दिल की बातों को आज रखा। बाकी आप लोगों से भी मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये बातें सही लगती है तो आप मेरा समर्थन कीजिएगा, और अगर आपको
कितने सारे लोग पूछते रहते हैं कि सर हमारा पैसा कब मिलेगा, तो सर नहीं, सबसे पहले आप लोग का मैं छोटा भाई हूँ, तो पैसा कैसे मिलेगा, तो उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, सबको एक साथ लाना पड़ेगा और एक साथ इन कंपनियों से लड़ना होगा, तब हमारा जाके पैसा मिलेगा। इसके लिए आपको इस ज़्यादा ज़्यादा इस चैनल से लोगों को जोड़ने का प्रयास कीजिए कि हम लोग साथ एक साथ लड़ सके इन, इन कंपनियों से। भी आपके मन में कोई सवाल है और मुझे कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो जरूर नीचे कमेंट करके बताएं, उसका रिप्लाई देने का मैं पूरा प्रयास करूंगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारा आवाज़ दूर तक जाए और हम लोग एक साथ इन कंपनियों से लड़ सके। हमारे चैनल online sikhiye a to z को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे आप लोग को। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल और दूसरों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।
चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है।